Hello students, welcome to my channel Niti tuition classes. मैं हूं Nirav bhatt और आज हम शुरू करने जा रहे हैं थोड़ा सा आगे of a first chapter real numbers. तो पिछली बार जब तक मुझे याद है हमने बात की थी यूक्लिड्स डिवीजन लेमा और यूक्लिड्स के डिवीजन एल्गोरिदम के बारे में। उसके चलते हमने लॉन्ग डिवीजन ऑफ यूक्लिड भी सीखा था, जिसके मदद से हमने एचसीएफ निकाला था कोई भी दो नंबर के बीच में। एचसीएफ निकालने के बाद उस एल्गोरिथम को लिखना भी d is equal to D Q plus R, जिसको हम बोलते थे दरबार में डंका पड़ा रात में, तो उसके हिसाब से हमने वो चीज़ की थी, एचसीएफ निकाला था। आज हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, which is the fundamental theorem of arithmetic. क्या है ये fundamental theorem of arithmetic? दिखने में जितना ही मुश्किल लग रहा है क्या उतना मुश्किल है? बेसिकली ये है क्या, उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो जैसे कि हमने फर्स्ट पार्ट में सारे ही नंबर सीख लिए, real numbers, complex number, natural number, integers, positive and negative both, ज़हलिन number भी सीख लिया, फिर ऑलमोस्ट सारे नंबर्स हमने सीख लिए। उसमें अगर मैं सिर्फ पॉजिटिव नंबर्स यानी कि पॉजिटिव इंटीजर्स या फिर नेचुरल नंबर्स पे फोकस करूं, जिसका मतलब है plus one, plus two, plus three, plus four and so on, अगर इन सारे नंबर पे फोकस किया जाए तो एक चीज़ है जो ध्यान देने लायक है, जो आपको समझनी चाहिए। जैसे कि हम सभी को पता है नेचुरल नंबर की शुरुआत होती है प्लस वन से, plus two, plus three, plus four, plus five, plus six, plus seven, plus eight, plus nine, plus ten and so on. अच्छा, यहाँ पे एक चीज मैं साथ में बता दूं, सो ऑन के लिए या फिर किसी भी तरीके के मैथमेटिकल कंटिन्यूएशन को दिखाने के लिए मेरा सजेशन ये है कि आप सिर्फ तीन डॉट का ही इस्तेमाल करें, ना तीन से ज़्यादा ना तीन से कम। ये नियम मेरी जेब से नहीं निकाला, मैथ्स का ही नियम है। जहाँ जहाँ पे कंटिन्यूएशन दिखाना है कि चलता ही जा रहा है, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ तीन डॉट्स, ना तीन से ज़्यादा ना तीन से कम। तो हम बात कर रहे थे कि जब भी हम नेचुरल नंबर्स की बात करते हैं तो हमने देखा था कि प्राइम नंबर्स की हमने बात की थी। प्राइम नंबर्स का मतलब होता है वो नंबर जिसके सिर्फ एग्जैक्टली दो फैक्टर्स होते हैं, ना दो से ज़्यादा ना दो से कम। तो ऐसे नंबर्स जब हमने फर्स्ट पार्ट में देखे थे तो वो नंबर था plus two, plus three, plus five, plus seven and plus eleven, जो कि फिलहाल यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है। इन सारे नंबर्स के एग्जैक्टली दो ही फैक्टर्स हैं, ना दो से ज़्यादा ना दो से कम। अभी अगर मैं इन सारे प्राइम नंबर्स को ही पकड़ के रखूं और उनके बीच में मल्टीप्लिकेशन करवाऊं तो क्या मुझे सारे कॉम्पोजाइट नंबर मिल सकते हैं? फिर से मैं याद दिला दूं, कॉम्पोजाइट नंबर वो नंबर होते हैं जो प्राइम नहीं है। प्राइम के अलावा जो भी सारे नंबर्स हैं उन सारे नंबर्स को हम कॉम्पोजाइट नंबर कह सकते हैं। तो क्या मैं प्लस फोर को प्राइम नंबर की हेल्प से मल्टीप्लिकेशन से बना सकता हूं? तो प्लस फोर की बात करें तो टू टू ज़ा फोर, ये दोनों ही प्राइम नंबर्स है, तो प्लस फोर बन सकता है। अगर प्लस सिक्स की बात करूं तो ये भी थ्री टू ज़ा प्लस थ्री प्लस टू, अच्छा यहाँ पे एडिशन नहीं है, मल्टीप्लिकेशन, गलती से आप plus three plus two plus five मत समझ लेना। मैं बोल रहा हूं प्राइम नंबर के मल्टीप्लिकेशन से प्राइम नंबर के बगैर वाले नंबर यानी कि कॉम्पोजाइट नंबर को क्या हम बना सकते हैं? हाँ, इससे भी बना सकते हैं। अगर आगे बात करूं एट की तो टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट भी बन सकता है। नाइन की बात करूं तो थ्री थ्री ज़ा नाइन बन सकता है। टेन की बात करूं तो टू फाइव ज़ा टेन बन सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि प्राइम नंबर का इस्तेमाल करके हम कोई भी कॉम्पोजाइट नंबर बना सकते हैं। यही कुछ ना कुछ Fundamental theorem of arithmetic है, हम इसको और आगे समझेंगे, पर उससे पहले जितना भी बेसिक आप अपने आप के साथ लपेट लोगे क्वेश्चन के साथ, मैथ्स के साथ, उतना आपके लिए अच्छा होगा। अभी थोड़ा और बेसिक्स में चलते हैं। जब हमने फर्स्ट पार्ट समझा था तब उसमें एक और चीज हमने समझी थी, रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर्स, जिसमें रैशनल नंबर तो आप स्टैंडर्ड नाइन में पढ़ चुके हो और मैंने फर्स्ट पार्ट में रिवाइज भी करवाया था, उसको फिर से एक बार याद कर देते हैं। रैशनल नंबर को इंडिकेट किया जाता है क्यू से, कैपिटल क्यू से, और हमने ये भी बताया था कि रैशनल नंबर को ए अपॉन बी फॉर्मेट में लिखा जा सकता है। मतलब लाइन के ऊपर कोई नंबर, लाइन के नीचे कोई नंबर, इसको हम रैशनल फॉर्म, तार्किक, लॉजिकल नंबर हम बोल सकते हैं। ये हो गए रैशनल नंबर, यानी कि इररेशनल नंबर जो भी होगा उसको हम लाइन के ऊपर और लाइन के नीचे के फॉर्मेट में नहीं लिख सकते, हाँ या ना? हाँ। और एक बात जो ध्यान देने लायक है कि रैशनल नंबर के बारे में स्टैंडर्ड नाइन में आप सीख चुके हो। रैशनल नंबर रैशनल नंबर क्यू के बारे में क्लास नाइन में आप पढ़ चुके हो, मैं वो याद दिला देता हूँ कि रैशनल नंबर टर्मिनेटिंग होते हैं। मतलब जब भी उनका डिवीजन आप करोगे वो डिवीजन डेसिमल पॉइंट, कुछ डेसिमल पॉइंट्स के बाद वो रुक जाएगा। उसके अलावा वो ऐसा एक वर्ड आता था रिकरिंग रिपीटिंग, यानी कि वो जो डिवीजन है वो रिकरिंग या रिपीटिंग तरीके का होगा। मतलब डेसिमल पॉइंट के बाद अगर मैं लिख दूं कि 15.527, तो यहाँ पे ये जो है, अगर मान लो ये एक भी रिपीट नहीं कर रहा क्योंकि ये टर्मिनेटिंग हो रहा है, ये रुक जाएगा और आगे नहीं जाएगा। पर कोई ऐसा मैं ले लूं कि 15.77777 डॉट डॉट डॉट, तीन बार डॉट यानी कि कंटिन्यूएशन, तो यहाँ पे आप देखोगे कि सात नंबर जो है वो बार बार रिपीट हो रहा है। इसी वजह से आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड में अगर आपको याद हो तो आपको इसको कुछ इस तरीके से लिखते थे 15.7 बार। अगर कोई दो डिजिट रिपीट हो रहे होते तो 15.72 बार। क्यों? क्योंकि 72 बार बार आ रहा है, इसलिए 72 बार। इसको इस तरीके से याद रख सकते हैं। तो ये चीज आपने रैशनल नंबर के बारे में सीखी थी कि कोई भी रैशनल नंबर होगा वो टर्मिनेट करेगा जब भी उसका डिवीजन किया जाएगा, यानी कि रुक जाएगा। उसके अलावा उसके डेसिमल पॉइंट में जो डिजिट्स होंगे वो रिपीटिंग किसी किस्म के होंगे, रिकरिंग किस्म के होंगे, वो रिपीट करेंगे। इससे उल्टा अगर इरेशनल नंबर की बात करें, जिसको हम कैपिटल आई से इंडिकेट करते थे, तो इरेशनल नंबर में एक खासियत है। इरेशनल नंबर की बात करें तो वो नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं, उसके अलावा नॉन रिपीटिंग भी होते हैं। ना ही वो नंबर्स रुकेंगे, ना ही उनके डेसिमल वैल्यूज रिपीट होंगे। ऐसा कोई नंबर का एग्जांपल भी मैं आपको दे देता हूं, बड़ा ही खास नंबर आप सभी का और मेरा भी फेवरेट पाई। पाई की जब भी मैं बात करता हूं which is three point one four one five nine two one five nine two six five two eight and so on चलता जाएगा। यहाँ पे नॉन टर्मिनेटिंग किस्म का नंबर है पाई, ठीक है। इसके अलावा और एक चीज याद रखो, फोर्टीन मार्च, फोर्टीन्थ मार्च को हम पाई डे मनाते हैं। इसके अलावा अल्बर्ट आइंस्टाइन का बर्थडे है और स्टीफन हॉकिंग का डेथ डे है फोर्टीन्थ मार्च, फोर्टीन्थ मार्च पाई, ठीक है। अच्छा, पाई को हम ट्वेंटी टू अपॉन सेवन भी लिखते हैं, तो कोई बाईस जुलाई को पाई डे मनाने मत चले जाना। ये इसको जब आप, अ, डिवीजन करोगे और जो आंसर आएगा उसके सेकंड उल्टा लेफ्ट राइट टू लेफ्ट जाओगे तो वो है पाई डे। तो पाई हमारा एक इरेशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि ना तो वो रुक रहा है, ये चलता ही जाएगा, और ना ही कोई भी डिजिट रिपीट हो रहा है। One four one five nine two six five two eight. और रिसेंट स्टडी के हिसाब से पाई की डेसिमल वैल्यू सुपर कंप्यूटर के द्वारा भी इरेशनल ही मानी जाती है। सुपर कंप्यूटर भी जब ये डिवीजन करता है तो ट्रिलियन प्लेसेस के बाद भी कोई डिजिट्स रिपीट नहीं हो रहा है। तो पाई काफी स्पेशल है। इसके अलावा मैंने आपको बोला था फर्स्ट पार्ट में गोल्डन रेशियो, और इसके अलावा स्क्वायर रूट में सारे ही प्राइम नंबर्स, स्क्वायर रूट के अंदर सारे ही प्राइम नंबर्स, यानी कि square root of two, square root of three, square root of five, square root of seven, इन सभी को भी इरेशनल नंबर माना जाता है। इसके अलावा और एक चीज जो नाइन्थ स्टैंडर्ड से मैं आपको याद दिलाऊं वो ये है कि जब भी आप रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर के बीच में रिश्ता बनाने की कोशिश करते हो बाय यूजिंग एल्जिब्रा, एल्जिब्रा का मतलब है plus minus multiply and division, तो उसका आंसर क्या आएगा वो भी आपको नाइन्थ स्टैंडर्ड से मैं याद दिला देता हूं। ये सारी चीजें आगे आने वाले प्रॉब्लम में इंपॉर्टेंट है, तो उसको रिवाइज करना जरूरी है। जैसे कि ये चीज आपको शायद याद होगी कि रैशनल नंबर और रैशनल नंबर के बीच में एडिशन करो, सब्ट्रैक्शन करो, मल्टीप्लाई करो या डिवाइड करो, आपका आंसर रैशनल ही आएगा, there is no change. But जब भी रैशनल की जगह पे कहीं पे भी इरेशनल आ जाए, जैसे कि रैशनल और इरेशनल के बीच में एडिशन हो, सब्ट्रैक्शन हो, मल्टीप्लिकेशन हो या डिवीजन हो, ठीक है, तो इसका जवाब हमेशा इरेशनल ही आएगा। ये चीज आपको याद रखने की जरूरत है। अगर हम सिर्फ इरेशनल और इरेशनल की बात करें, इरेशनल और इरेशनल, तो इसके बीच में एडिशन हो तो इरेशनल है, सब्ट्रैक्शन हो तो भी इरेशनल है, मल्टीप्लाई और डिवाइड में कोई गारंटी नहीं है। मल्टीप्लाई और वैसे तो इन दोनों का आंसर हमेशा रैशनल ही आता है, वो जैसे आप प्रॉब्लम आगे देखोगे आपको समझ में आएगा, पर इसके बारे में मैं कोई कमेंट, अ, पास करना नहीं चाहूँगा क्योंकि ये कभी-कभी अजीब से रिजल्ट्स देता है। वो जैसे हम चैप्टर के आगे पढ़ेंगे वो देखेंगे, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी चाहिए। अभी ये कुछ बेसिक चीज़ें हो जाने के बाद इससे भी बेसिक चीज़ों को याद करना ज़रूरी है, जो कि है factorisation. क्या है? Factorisation. Factorisation factorisation आप, अ, पिछले कुछ स्टैंडर्ड में कर ही चुके हो। जैसे कि, अ, हम ऐसे बोलते थे कि फोर जो है उसको हम टू टू ज़ा फोर लिखते थे, याद होगा आपको। तो यहाँ पे दो और दो, यहाँ पे राइट साइड वाले जो हिस्से हैं, पार्ट्स हैं, टुकड़े हैं, उसको हम बोलते थे फैक्टर्स, ठीक है। और इसको हम बोलते थे, अ, चलो, अ, अभी जो चैप्टर चल रहा है उसी हिसाब से बोलते हैं composite. तो कोई भी composite numbers को हम prime numbers के अंदर तोड़ सकते हैं। फिर से अभी जैसे कि हमने शुरुआत में बोला कि कोई भी प्राइम नंबर को मल्टीप्लाई करके कोई भी ऐसा नंबर नहीं है composite number जिसको हम ना बना पाए, ठीक है। प्राइम नंबर्स को मल्टीप्लाई करके कोई भी composite number बना सकते हो। अभी कोई भी composite number को प्राइम नंबर के अंदर आप तोड़ सकते हो, हाँ या ना। मैं बस लेफ्ट से राइट मैंने पहले बोला, अभी राइट से लेफ्ट बोल रहा हूँ, आपको समझ में आ जाए इसलिए। तो अभी factorisation की बात करूँ तो फिलहाल आपने दो factorisation सीखे हुए हैं। पहला factorisation काफी अच्छा था, फोर्थ और फिफ्थ स्टैंडर्ड में आता था, आप सभी को पसंद भी है, ट्री factorisation. कौन सा factorisation? ट्री factorisation. अगर आपको थोड़ा याद करने में या प्रॉब्लम हो रही हो तो कुछ ऐसा आप करते थे, यहाँ पे कोई नंबर लिखा हुआ था सपोज के बारह, तो आपको बारह कौन से टेबल में आता है, एक के टेबल के अलावा वो सोचना होता था। तो यहाँ पे फोर थ्री जा भी हो सकता है, <coughs> टू सिक्सा भी हो सकता है, आप कुछ भी ले सकते हो। जब आप ऐसे दो और बना लेते थे तब बाद में जब प्राइम नंबर आ जाए तब आप उसकी ब्रांच को रोक देते थे। पर अगर प्राइम नंबर ना आ रहा हो तो उसको फिर से तोड़ देते थे। जैसे कि फोर की बात करूँ तो टू टू जा फोर, बाद में ये भी प्राइम हो गया, ये भी प्राइम हो गया, ये भी प्राइम हो गया, तो ये पेड़ की शाखाएँ यहीं पे रुक जाती थी। इसलिए इसको ट्री factorisation, जैसे पेड़ में कैसे होता है, मेन स्टेम उसका, बाद में ब्रांचेस निकलती है, ब्रांचेस से पत्ते निकलते हैं, उसी तरीके से ये स्टेम है, उससे डालियाँ निकल रही हैं, डालियाँ से पत्ते निकल रहे हैं, इसलिए इसको ट्री factorisation कहा जाता है। समझ में आ गया? जब भी ट्री factorisation में आपको आंसर लिखना होता था तो आप ऐसे लिखते थे ट्वेल्व इक्वल्स टू और सारे प्राइम नंबर्स को लिख देते थे टू टू थ्री। ये तो आपको याद ही होगा, हाँ ठीक। दूसरा factorisation जो आपने सीखा हुआ है उसको हम बोलते थे प्राइम factorisation या फिर स्टेप factorisation, ठीक है। प्राइम factorisation बोलो, स्टेप factorisation बोलो, दोनों एक ही बात है, जिसमें आप वो इंद्र भगवान का कैसे व्रज आता है, इस तरीके से आप व्रज बनाते थे, या फिर इसको बड़े सारे बच्चे एंटीना भी बोलते हैं, <laughs> एंटीना के जैसा लगता है इसलिए। तो यहाँ पे आप सेम नंबर अगर मैं ले लूँ ट्वेल्व, तो आप पता है हमेशा प्राइम नंबर्स को डिसे सॉरी असेंडिंग ऑर्डर में लेना होता है, मतलब सबसे छोटा प्राइम नंबर पहले, सबसे छोटा प्राइम नंबर कौन सा है, टू। उसके अलावा आपको सारी कीज भी याद करनी होती थी कि कौन सा नंबर टू से डिविजिबल होगा, तो आप पता लगाते थे कि यूनिट प्लेस अगर इवन नंबर है या फिर जीरो है तो उसको आप टू से डिवाइड कर सकते हो। अगर आपको प्राइम नंबर्स की कीज क्या है वो जाननी है तो मैं डिस्क्रिप्शन में प्राइम नंबर्स की कीज कैसे अप्लाई होती है उसके ऊपर पूरा वीडियो मैंने बनाया हुआ है, आप वो पहले देखो, बाद में इसमें आगे बढ़ो तो आपके लिए काफ़ी इजी हो जाएगा। तो यहाँ पे टू से शुरुआत करते थे, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स एंड थ्री वन ज़ा थ्री। जब यहाँ पे वन आता था तब आप रुक जाते थे। तो यहाँ पे भी आप लिखते थे twelve is equal to two into two into three. ये चीज़ तो आपको याद ही होगी। तो दो तरीके के factorisation है, tree factorisation and step factorisation. अगर ये नहीं आता तो ये पहले सीखना पड़ेगा, उसके बाद ही हम इस चैप्टर में आगे जा सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे कोई एक बड़ा नंबर ले लूं जिसका factorisation मुझे करना है, जैसे कि आपकी टेक्स्ट बुक का ही है उसी को हम ले लेते हैं, तो आपको थोड़ा बहुत रिवाइज भी हो जाएगा कि कैसे हम factorisation करते थे। तो एक नंबर है 32760, 32760। अच्छा, इसके अलावा आपको ये भी बता दूं कि ये जो मैं सिलेबस कवर कर रहा हूँ वो अभी 2023 में new revised, sorry new rationalised syllabus आया है। रैशनलाइज का मतलब है कि सीबीएसई में तो उन्होंने, अ, पिछले साल ही काफ़ी सारे चैप्टर काट दिए थे, बट गुजरात बोर्ड के बच्चों के लिए उन्होंने कोई भी चैप्टर्स नहीं काटे थे। तो इस बार इन्होंने ये किया है कि बहुत सारे चैप्टर्स जो या तो रिपीटेड थे या फिर कोरोना की वजह से जिसका डिफिकल्टी लेवल है तो नॉर्मल बट आपको टफ लग रहा है, ऐसे कई सारे टॉपिक्स हटा दिए। तो गुड न्यूज़ ये है कि आपका सिलेबस काफ़ी छोटा हो गया है। मैथ्स और साइंस दोनों ही की टेक्स्ट बुक 217 पेज में खत्म हो जाती है, 217 पेजेस ओनली। तो सिलेबस काफ़ी छोटा हो गया है, सारे डिफ़िकल्ट कंटेंट, डिफ़िकल्ट नहीं है अभी भी बोलूँगा, बट मे बी, uh, रिजल्ट देख के शायद उनको ऐसा लगा कि डिफ़िकल्टी लेवल अभी और भी कम करना पड़ेगा, तो काफ़ी सारे टॉपिक्स उन्होंने हटा दिए हैं। तो मैं वही कंटेंट पढ़ा रहा हूँ जो न्यू रैशनलाइज्ड है। इसके अलावा भी पिछले, अ, सिलेबस से कोई एक क्वेश्चन है जो आप पूछना चाहते हो तो आप ऑब्वियसली, अ, डिस्क्रिप्शन में मैंने telegram ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे डिटेल्स आप भर के मुझे भेज सकते हो, मैं उसका सॉल्यूशन 2 दिन में करने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पे अगर मैं एक नंबर ले लूँ जो कि है 32760, तो जैसे कि मैंने बताया कि प्राइम नंबर हम असेंडिंग ऑर्डर में लेंगे, 2 3 5 7 11 13 17 19 23 एंड सो ऑन। एक से 100 के बीच में 50 प्राइम नंबर, एक से 50 के बीच में 15 प्राइम नंबर। 15 प्राइम नंबर तो आपको याद होने ही चाहिए 50 तक के, ठीक है। तो सबसे छोटे प्राइम नंबर से शुरुआत करूंगा 2 से, क्योंकि यहाँ पे वंस प्लेस में इवन नंबर है तो इसको 100% 2 से डिवाइड किया जा सकता है। तो यहाँ पे 2 वन ज़ा टू करते थे, एक बच गया क्योंकि 3 है, 2 वन ज़ा टू किया, एक बच गया तो वो बाजू वाले के साथ जुड़ जाएगा। तो यहाँ पे एक बचा था और बाजू में है 2, तो ये दोनों जुड़ गए और एक नंबर बन गया 12। सेम टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, मतलब ये हो गया खत्म, मतलब इन दोनों डिजिट का काम खत्म। अच्छा, ऐसा नहीं करना, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू करना है तो भी इट्स ओके, डिपेंड्स ऑन कि आपको कितने टेबल्स आते हैं, ठीक है।
चलो अभी इन दोनों का काम खत्म। नेक्स्ट है सेवन। तो सेवन टू के टेबल में नहीं आता, बट उससे क्लोज नंबर हमें लेना होगा और छोटा लेना होगा, नजदीकी और छोटा। तो सेवन से नजदीक है सिक्स, तो टू थ्री जा सिक्स, एक नंबर बच जाएगा जो बाजू वाले के साथ चिपक जाएगा, तो बन जाएगा सिक्सटीन। सिक्सटीन के लिए टू एट जा सिक्सटीन हम करेंगे, ये भी हो गया खत्म। ये जीरो जो बचा है वो बोरो डाउन हो जाएगा एज इट इज, ठीक है। तो one six three eight zero. फिर से अगर आप देखो तो यूनिट प्लेस में जीरो है, तो इसको फिर से हम टू से डिवाइड कर सकते हैं। टू एट जा सिक्सटीन, टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन एंड जीरो। फिर से जीरो है तो टू से हो सकता है। टू फोर जा एट, यहाँ पे वन और नाइन दोनों को साथ में कंसिडर करो तो एक जीरो लेना पड़ेगा। डिवीजन में आपको अगर याद हो, दो डिजिट साथ में लो तो एक जीरो, तीन डिजिट साथ में लो तो दो जीरो। तो यहाँ पे दो डिजिट एक साथ में ले रहे हैं तो एक जीरो, और टू के टेबल में नाइनटीन, टू नाइन जा एटीन, वन जीरो, यानी कि टू फाइव जा टेन। अभी यहाँ पे हमें चेक टू से नहीं हो सकता क्योंकि यूनिट प्लेस में फाइव आ गया। तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। टू के टेबल में फाइव नहीं आ सकता तो अभी यहाँ की बारी खत्म हो गई। नेक्स्ट थ्री की बारी। तीन के बारे में अगर डिविजिबिलिटी रूल आपको याद दिलाऊं तो अगर सम ऑफ डिजिट्स, मतलब इन सभी डिजिट का एडिशन अगर करो और अगर वो तीन के टेबल में आ रहा हो तब जाके वो तीन से डिविजिबल होगा। Four plus nine thirteen, thirteen plus five eighteen, अठारह तीन के टेबल में आता है, हाँ जी हाँ, तो ये तीन से डिविजिबल होगा। तो यहाँ पे अगर मैं थ्री ले लूं तो थ्री वन ज़ा थ्री वन जीरो, थ्री थ्री ज़ा नाइन वन नाइन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन वन फाइव, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अभी और आगे बढ़ते हैं, फिर से चेक करते हैं तीन से हो सकता है या नहीं। One plus three four plus six ten plus five fifteen, fifteen तीन के टेबल में आता है, हाँ जी हाँ, तो यहाँ पे फिर से तीन से डिवाइड होगा। थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, एक बच गया वो बाजू वाले के साथ चिपक जाएगा which is sixteen. Three five ज़ा फिफ्टीन, वन बच गया वो बाजू वाले के साथ चिपक जाएगा that is fifteen. Three five ज़ा फिफ्टीन। फिर से चेक करो तीन से हो सकता है या नहीं, पाँच पाँच दस और चार चौदह, तीन से नहीं होगा, मतलब तीन की बारी भी हो गई खत्म। नेक्स्ट फाइव का डिविजिबिलिटी रूल अगर आपको याद हो तो उसमें यूनिट प्लेस या तो जीरो होना चाहिए या तो फाइव होना चाहिए। जीरो नहीं है, फाइव है, मतलब ये पांच से हो सकता है। तो फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, एक साथ दोनों ले लिए, और फाइव वन ज़ा फाइव, राइट। अभी फाइव के टेबल में नाइन्टी वन तो नहीं आ सकता, मतलब फाइव का काम भी हो गया खत्म। नेक्स्ट ले लो सेवन। सेवन का डिविजिबिलिटी रूल मैं आपको शॉर्टली बता देता हूं, वरना वो वीडियो देखो उसमें अच्छे से समझाया हुआ है। लास्ट डिजिट को डबल करो, वन टू जा टू, उसको फर्स्ट डिजिट में से सब्ट्रैक्ट करो तो नाइन माइनस टू सेवन। क्या सेवन सेवन के टेबल में आता है? हाँ जी हाँ, तो सेवन से डिविजिबल है। तो यहाँ पे सेवन, सेवन वन जा सेवन, टू वन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। सेवन का काम भी खत्म। थर्टीन तो खुद ही प्राइम नंबर है, सेवन के बाद इलेवन की बारी आई ही नहीं बेचारे की, सीधा थर्टीन, तो थर्टीन वन जा थर्टीन, राइट। तो यहाँ पे अगर मैं three to seven six zero को in the order of prime numbers, in the order of multiplication of prime numbers लिखना चाहूं तो टू टू टू, तो यहाँ पे लिखेंगे two into two into two, three three five into three into three into five into seven into thirteen into seven into thirteen. But आप छोटे बच्चे तो हो नहीं कि हर बार इतना लंबा लंबा लिखो, ठीक है। तो आपके लिए पावर एंड एक्सपोनेंट्स वाला तरीका है कि कौन सा डिजिट कितनी बार आता है उस हिसाब से लिखो। यहाँ पे टू कितनी बार आ रहा है? थ्री टाइम्स, तो two to the power of three, right. तीन कितनी बार आ रहा है? दो बार, तो इसको लिखूंगा three to the power of two, five एक बार, सात एक बार, तेरह एक बार, फाइव इंटू सेवन इंटू थर्टी। तो ये हो गया आपका three to seven six zero का प्राइम factorisation के द्वारा पावर एंड एक्सपोनेंट्स के फॉर्म में आंसर। यहां तक चीजें आई होप क्लियर होगी। तो यहां पे कोई भी नंबर हो, यहां पे कोई भी composite नंबर हो, उसको आप प्राइम नंबर के अंदर तोड़ सकते हो। इसी को fundamental theorem of arithmetic बोलते हैं। उसको उल्टा भी बोल सकते हो कि कोई भी प्राइम नंबर्स को मल्टीप्लाई करके किसी भी किस्म का कितना भी बड़ा composite नंबर बना सकते हो, या फिर किसी भी composite नंबर को तोड़ के उसमें से कई ज्यादा प्राइम नंबर्स निकाल सकते हो, और ऐसा यूनिक सॉल्यूशन ही आपको मिलेगा। यूनिक सॉल्यूशन मतलब ऐसा नहीं होगा कि सेम नंबर को फिर से करोगे तो दो चार बार हो जाएगा या तीन तीन बार हो जाएगा, नहीं, हर बार आपको दो नंबर तीन बार ही मिलेगा, तीन नंबर दो बार ही मिलेगा, पांच नंबर सात नंबर तेरह एक बार ही मिलेगा, चाहे किसी भी तरीके से आप इसको फैक्टराइज करो, यूनिक सॉल्यूशन आपको मिलेगा। यूनिक सॉल्यूशन, अच्छा आप बोलेंगे सर, अ, मैं ऐसा करूं तो नहीं चले कि सेवन को पहले लिख दूं, फाइव को पहले लिख दूं, टू थ्री को बाद में लिखूं, तो वो यूनिक सॉल्यूशन कहां से रहा, वो तो बदल गया। एक चीज याद रखो, फोर टू जा भी एट होता है, टू फोर जा भी एट होता है, मल्टीप्लिकेशन के अंदर ऑर्डर प्लेस मायने नहीं रखती, उसको पहले लिखो या बाद में लिखो, मल्टीप्लिकेशन में प्लेस की इंपॉर्टेंस नहीं होती। हाँ, सब्ट्रैक्शन के अंदर होती है, जैसे कि आपने मैथ्स में सीखी होगी क्लोजर प्रॉपर्टी, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, फिर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, कलेक्टिव प्रॉपर्टी, और एक दो है जो प्रॉपर्टीज है सेवेंथ या एट्थ स्टैंडर्ड में आती है, पर बहुत अच्छी है। तो उसके हिसाब से प्लेस डिपेंड नहीं करता, पर हाँ दो तीन बार आएगा तो दो तीन बार ही आएगा, तीन दो बार ही आएगा, लाइक वाइज। तो किसी भी को composite नंबर के लिए आपको prime factorisation unique ही मिलेगा। यही है fundamental theorem of arithmetic. ठीक है, तो हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, जिसके लिए मैं वीडियो को पॉज कर रहा हूँ। ठीक है, तो थियरम 1.1, अभी कुछ बच्चे पूछेंगे सर ये आपने पार्ट टू में थियरम 1.1 ले लिया था, बट वो थियरम 1.1 एक्चुअली वही है, बट आपका जो ये रैशनलाइज्ड सिलेबस आया उसमें वो बेचारा गया। ठीक है, तो अगर आपने वो वीडियो कर लिया है, आपको आ गया है तो well and good, but exam में नहीं आने वाला। ठीक है, तो ये जो एक्चुअली पुराने टेक्स्ट बुक के हिसाब से ये 1.2 है, बट अभी क्योंकि रैशनलाइज सिलेबस नया आ गया, सिलेबस कम हो गया, छोटा हो गया, तो ये 1.1 हो गया है, जो कि है fundamental theorem of arithmetic. ज़्यादा कुछ नया नहीं है, जो मैंने अभी समझाया वही है। एवरी composite नंबर, हर composite number can be expressed या फिर factorised, कोई भी composite नंबर को आप तोड़ सकते हो as a product of prime numbers, किसी भी prime नंबर के मल्टीप्लिकेशन के तौर पे उसको तोड़ सकते हो। And this factorisation is unique, और ये जो factorisation होगा ये वो यूनिक होगा, अनन्य होगा, मतलब उसके जैसा दूसरा नहीं बन सकता, नंबर्स कम ज्यादा नहीं हो सकते, apart from the order in which the prime factors occur. हाँ, ये जरूर से हो सकता है कि किसी ने दो पहले लिख दिया, पांच बाद में लिख दिया, पर इसके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन है कि जब भी आप prime factorisation करो तो वो असेंडिंग ऑर्डर में ही होना चाहिए। तो ये था आपका fundamental theorem of arithmetic. ये आ, काफी ग्रेट इन्वेंशन था यूक्लिड का, पर जैसे जैसे वक्त बीतता गया बाद में हमें पता चला कि इसका जो करेक्ट प्रूफ है वो यूक्लिड ने नहीं, पर गॉस, फ्रेडरिच गॉस करके एक मैथमेटिशियन थे, उन्होंने सबसे पहले इसका प्रूफ दिया था। फ्रेडरिच गॉस की बात करूं तो वो प्रिंस ऑफ मैथमेटिक्स के नाम से भी जाने जाते हैं। इसके अलावा तीन मैथमेटिशियन हैं जो हिस्ट्री में उनका नाम बड़े अच्छे से लिया जाता है। पहले हैं आर्किमिडीज, दूसरे हैं न्यूटन। हाँ, न्यूटन भले ही फिजिक्स में उनका बड़ा नाम है, बट वो साथ में एक मैथमेटिशियन भी थे। तो आर्किमिडीज, न्यूटन के साथ नाम लिया जाता है गॉस का, फ्रेडरिच गॉस। तो फ्रेडरिच गॉस ने इसका सबसे पहले प्रूफ दिया था, बट अभी ये यूक्लिड के नाम पे चढ़ गया तो चढ़ गया, अभी तक ऐसे ही चल रहा है, ठीक है। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, सारी चीज़ें आई होप आपको क्लियर हो गई होगी। तो अभी नेक्स्ट क्लास में हम कुछ एग्जाम्पल्स करेंगे और एक्सरसाइज को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो में आप आखिर तक पहुंचे हो और काम अच्छा लगा है तो जल्दी से लाइक दबा दो, दबा दिया, ठीक है। सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दो, और अगर ये सेशन हेल्पफुल रहा है तो अपने फ्रेंड्स तक ये वीडियो पहुंचाने के लिए इसको शेयर भी कर दो। यहाँ तक पहुँचे हो मतलब आपको वीडियो अच्छा लगा है, तो थैंक यू सो मच। हम जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.